हाल ही में आई WHO यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन की रिपोर्ट के अनुसार विश्व के 20 सबसे प्रदूषित शहरों में 13 शहर तो भारत के ही हैं। इस बढ़ते प्रदूषण का मुख्य कारण मोटर गाड़ियों से निकलने वाला धुआं है। हालांकि वैज्ञानिक और इंजीनियर ग्रीन फ्यूल के इस्तेमाल की दिशा में काम कर रहे हैं, लेकिन इस बीच Sagar के एक car मैकेनिक का दावा है कि इनके पास इस समस्या का हल है। उन्होंने पेट्रोल से चलने वाले car इंजन में फेरबदल करके एसिटिलीन गैस से चलने वाला इंजन बना दिया है। एसिटिलीन गैस को car के पीछे एक सिलेंडर लगाकर उसमें पानी और calcium carbide के मिश्रण से पैदा किया जाता है।
मैं गैस वेल्डिंग भी करता हूं, तो गैस वेल्डिंग में जो कार्बाइड इस्तेमाल की जाती है, उस कार्बाइड को मैंने देखा कि जब मैं टंकी में डालता हूं, फिर उससे नाजिल से आग लगा करके उससे वेल्डिंग करता हूं, तो मेरे दिमाग में ये आई बात की देखिए पिस्टन और पिस्टन के लिए तो करंट और आग चाहिए, तो मैंने उस कार्बाइड का पानी और कार्बाइड का जो निकली हुई पाइप है उसको इंजन में लगा करके जब मैंने उसको स्टार्ट करने की कोशिश की तो स्टार्ट तो हुई गाड़ी। तो मुझे ऐसा लगा कि शायद इस फ्यूल से गाड़ी स्टार्ट होगी। उसके लिए फिर मैं जुट गया कि नहीं, मुझे इसको स्टार्ट करना है।
हो सकता है कि सुनने में ये सब आसान लगे, लेकिन रईस को इसे बनाने में 3 साल लगे। उन्होंने इसे पेटेंट कराने के लिए अर्जी भी दे रखी है। रईस ने खुद ही मैकेनिक का काम सीखा है और उनका गैराज ही कई दशकों से उनका लैब बना हुआ है। रईस और उनकी car शहर के लोगों के बीच चर्चा का विषय बनी हुई है। इस काम के लिए वो कई बार सम्मानित भी हो चुके हैं। रईस का मानना है कि एसिटिलीन गैस न सिर्फ सस्ती है, बल्कि ये पेट्रोल डीजल से बेहतर और पर्यावरण के लिए अनुकूल है।
एक तो सबसे पहला ये फायदा है कि ये प्योर इंडियन है ये फ्यूल। दूसरा अहम बात, प्रदूषण के लिए, वायुमंडल के लिए बहुत फायदेमंद है।
42 साल के mechanic Mohammad Raeez खान की ये अनोखी car न केवल पानी और कार्बाइड से चलती है, बल्कि उन्होंने इसमें मोबाइल सुरक्षा प्रणाली भी लगाई है। और अगर सब कुछ योजना के मुताबिक चलता रहा तो जल्द ही ये car पानी पर भी चलेगी। लेकिन रईस का सपना तो इसे पानी के ईंधन पर चलाना है।